हेलो एवरीवन, तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। और आज का क्लास आपका one word substitution का नेक्स्ट पार्ट, पार्ट नंबर एट है। और ये लिया हूँ सारे Previous Year के क्वेश्चन Kiran Publication से, बिल्कुल वर्ड बाय वर्ड है, एक भी वर्ड मिसिंग नहीं है। ज़रा देख लो, जो लोग नए हैं telegram पे सर्च करना, क्या सर्च करोगे, Trigitam, Trigitam वहाँ पे लिखोगे, दो ग्रुप मिलेगा आपको, Trigitam 4am Club और Trigitam English यूट्यूब चैनल, दोनों ही ज्वाइन हो सकते हो, दोनों पर डेली बेसिस पे मिलते हैं क्या, तो क्विजेस दिए जाते हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। लेकिन यहाँ पर एक अलग ही प्रैक्टिस बैच है जिसमें ऑनलाइन टेस्ट की तरह टेस्ट लिया जाता है वहाँ पे, या फिर इसको पर्सनल guidance भी बोल सकते हो, जिसमें मैं आपको टास्क देता हूँ। टास्क जैसे कंप्लीट करते हो तो उसी टास्क में से सारे क्वेश्चंस और ऑप्शन भी क्या होते हैं आपके ऑनलाइन टेस्ट में मिलते हैं। तो एक सिस्टमेटिक वे में अगर आपको प्रिपरेशन करने हैं तो आप क्या कर सकते हो, इस नंबर पे मुझे आप पर्सनल guidance लिखना, सिंपल आपको लिखना है पर्सनल guidance, कुछ हाय हेलो अपनी पर्सनल डिमांड को नहीं वहाँ पर रखने हैं, ठीक है। अब ज़रा देख लो, अब यहाँ पर सेवेंटी फर्स्ट नंबर क्या है, आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर बोला a government in which all religions are honoured, मतलब ऐसी आ, सरकार जिसमें क्या हो कि सारे रिलीजन्स को इक्वली ऑनर मिले, मतलब वहाँ पर क्या है कि इज्जत मिले सबको, है ना, एक तरह से सारे रिलीजन्स को, सारे धर्मों को। तो उस गवर्नमेंट को क्या कहते हैं, तो उसको बोलते हैं सेक्युलर गवर्नमेंट, है ना। सेक्युलर का क्या मतलब होता है, तो धर्मनिरपेक्ष, मतलब सारे धर्मों को एक जैसे देखना। अब यहाँ पर इसका आंसर थर्ड है। कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट के बीच हम लोग देख चुके हैं पहले ही अंतर पिछले क्लास में। तो कम्युनिस्ट का क्या मतलब होता है, कम्युनिस्ट का मतलब होता है साम्यवादी, है ना, और ये है सोशलिस्ट, इसका मतलब होता है समाजवादी। तो समाजवादी क्या करते हैं, ये इस चीज़ पर फोकस करते हैं कि जितने भी सरकारी स्कीम हो, फ़ायदे हों, सभी के बीच, सभी पब्लिक के बीच क्या हो, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो, है ना, छोटे बड़े भेदभाव ऐसे देख करके नहीं होना चाहिए, समाजवादी होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर कम्युनिस्ट लोग क्या कहते हैं कि किसी की अगर निजी संपत्ति भी है, पर्सनल अगर कुछ एसेट्स भी हैं, तो भी वो क्या किए जाने चाहिए, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देना चाहिए लोगों में, जो कि थोड़ा सा ठीक नहीं होता। जैसे चाइना और नॉर्थ कोरिया अपने आप को मानता है, हालांकि कम्युनिस्ट कम्युनिज्म का आप अगर पढ़ोगे डेफिनेशन तो उसके हिसाब से कोई भी कंट्री पूरी तरीके से कम्युनल नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो, भले ही चाइना और नॉर्थ कोरिया कोरिया मानता हो। अब यहाँ पर कैपिटलिस्ट है, कैपिटलिस्ट का मतलब होता है पूंजीवादी, है ना, जो कैपिटल पे फोकस करे, रुपये पैसे पे फोकस करे, है ना, इन्वेस्ट करे अपने कंट्री में। तो यहाँ पर समझ गए आप। अब देखो सेक्युलर का मतलब समझ गए कि इसका यही आंसर होगा। से अब आगे देखो सेवेंटी टू नंबर क्या बोला है, यहाँ पर बोला है कि अ प्लेस वेयर गवर्नमेंट और पब्लिक रिकॉर्ड्स आर केप्ट, ऐसी जगह जहाँ पर पब्लिक रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, गवर्नमेंट के भी रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, या फिर कह सकते हो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, कल्चरल रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं, जिसमें कुछ आपको कुछ महापुरुषों के लेटर्स मिलेंगे, न्यूज़पेपर्स मिलेंगे, फ़ोटोज़ मिलेंगे, है ना, मैगजीन्स मिलेंगे। तो उस तरीके की चीज़ जो होते हैं रिकॉर्ड्स, इसमें जो मुख्य वर्ड है ये है रिकॉर्ड्स, इस चीज़ को ध्यान देना।
तो जहाँ पर रिकॉर्ड्स को रखे जाते हैं इस तरीके से, लेटर्स हो गए और जितने भी बताया न्यूज़पेपर फोटोज़ वगैरह, तो उस जगह को कहते हैं आर्काइव, ठीक है। तो आर्काइव मत भूलना। अब यहाँ पर म्यूजियम है, तो इसका आंसर आपका आर्काइव ही है। और आर्काइव का हिंदी में अगर कहेंगे तो इसका मतलब होता है क्या, संग्रह, है ना, संग्रह बोलेंगे। लेकिन इसका मतलब भी होता है, म्यूजियम का मतलब भी होता है संग्रहालय, ठीक है। तो आप मुझे बताओगे कि आर्काइव और ये जो है आपका म्यूजियम, इन दोनों में क्या फ़र्क है? सॉरी, आर्काइव और म्यूजियम में क्या फ़र्क है ये आप मुझे बताओगे। तो देखो मैं बता ही देता हूँ। म्यूजियम जो होता है, म्यूजियम पब्लिक, आप कह सकते हो कि पब्लिक के लिए ओपन होता है, लेकिन आर्काइव पब्लिक के लिए ओपन नहीं होता, है ना। और म्यूजियम में थोड़े से बड़े आकार की चीज़ों को रखे जाते हैं, जैसे मूर्ति हो गए और जो भी चीज़ें कहीं से मिली हैं उसको वहाँ पर म्यूजियम में रख दिए जाते हैं, है ना। लेकिन आर्काइव जो होता है खास करके पेपर से रिलेटेड होता है, है ना, जहाँ पर रिकॉर्ड्स रखे जाते हैं खास करके। तो ये दोनों में यही फ़र्क है। आर्काइव में लोग स्टडी पर्पज़ से जाते हैं, कुछ दस्तावेज़ निकालने के लिए जाते हैं, कुछ प्रमाण निकालने के लिए जाते हैं, और अगर किसी चीज़ का अध्ययन करना हो डीपली तो उस चीज़ के खोज में लोग आर्काइव में जाते हैं। लेकिन म्यूजियम जो है वो पब्लिक प्लेस है, पब्लिक प्लेस नहीं कह सकते, मतलब पब्लिक के लिए ओपन रहता है। यहाँ पर शेल्फ, शेल्फ का मतलब तख्ता होता है। हर एक घर में, हर एक किसी के घर में एक बुक रखने का शेल्फ बना होता है, है ना, तख्ता बोल सकते हो, लकड़ी वगैरह वगैरह का बना हुआ, तो इसको शेल्फ कहते हैं। सेलर का मतलब क्या होता है देख लो। तो सेलर का मतलब छोटे से रूम कह सकते हो आप, जो कि बेसमेंट में होता है, मतलब ग्राउंड फ्लोर से नीचे जो बेसमेंट होता है वहाँ पर अगर छोटे छोटे कमरे बनाए गए हैं तो उसको सेलर कहते हैं, ठीक है। तो सेलर का मतलब आप समझ गए। अब ज़रा देखने वाली बात ये है, अंडरग्राउंड रूम्स कह सकते हो इसको, सेलर को। अब ज़रा देखो, इसका सेकंड मीनिंग भी होता है। इसका मीनिंग होता है कि जहाँ पर वाइन्स, वाइन्स यानी शराब को रखने का जो आ, की जो छोटी छोटी जगह होती है, और वो भी अंडरग्राउंड अगर हो तो उसको सेलर कहा जाता है। आप मुझे एटिक, है ना, एटिक का मीनिंग बताओगे, सेलर से संबंधित है इसलिए मैंने पूछा। एटिक के स्पेलिंग भी लिखोगे और एटिक का मीनिंग भी लिखोगे कहाँ, कमेंट में, तब मैं जानूंगा कि आप लोग थोड़े बहुत चीज़ों को क्या कर रहे हो, रिलेट कर पा रहे हो। तो इसका आंसर क्या था आपका सेकंड सेवेंटी सेकंड का, तो इसका आंसर था आर्काइव, ठीक है। अब ज़रा देख लो, यहाँ पर सेवेंटी थ्री नंबर में बोला है लिविंग टुगेदर, एक साथ रहना, of a man and women, women और मैन का एक साथ रहना, विदाउट बीइंग मैरिड, बिना शादीशुदा का, टू ईच अदर, एक साथ रहना क्या कहलाता है? तो मैरिज तो कहलाएगा नहीं क्योंकि ये विदाउट मैरिज बोला है, मैरिज का मतलब विवाह होता है। इक्यूपेज, इक्यूपेज का क्या अर्थ होता है भाई? तो इसका मतलब आप कह सकते हो एक तरह, एक तरीके के छोटे गाड़ी है ना, मतलब घोड़े गाड़ी देखो आप लोग कभी, अगर कोलकाता वगैरह कभी गए होगे तो आपको पता चला होगा। तो जो घोड़े गाड़ी होते हैं ना उसको कहते हैं इक्यूपेस, ठीक है, कैरेज जिसको कहते हैं। अब ज़रा देखो, तो ये तो आप समझ गए कि घोड़े गाड़ी को क्या कहते हैं, इक्विपेस कहते हैं। यहाँ पर लीनिएज है, देखो कंफ्यूज करने की कोशिश करा है इसने, क्यों? क्योंकि अगर मान लिया जाए उस वर्ड को आप सुने हो और लास्ट में एज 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 करके दिया हुआ है, ताकि आप कंफ्यूज हो करके किसी दूसरे में इसमें या इसमें टिक लगा दो। लेकिन इसका आंसर है क्या, कॉनक्यूब्यूनेज, कॉनक्यूबिनेज, ध्यान से इसको पढ़ना, कॉनक्यूबिनेज, ठीक है। और इस वर्ड को मैं पढ़ा चुका हूँ SP BAKSHI वाले सीरीज में आया था, ये वन वर्ड में भी आया था और बहुत सारे एग्जाम में पूछे भी गए हैं। जो लिव इन रिलेशनशिप कहते हैं ना, तो इसी को कहते हैं कॉनक्यूबिनेज, ठीक है। तो इसका आंसर आपका फोर्थ नंबर है। अब लीनिएज का क्या अर्थ होता है, तो लीनिएज का मतलब होता है वंशावली, है ना। मतलब अगर यहाँ पर कोई आपके परदादा थे तो आपके यहाँ दो तीन दादा हुए, है ना, दादा हुए, सबके कुछ कुछ पुत्र हुए, है ना, कहीं आप यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो इस तरीके की जो श्रृंखला बनती है उसको कहते हैं लीनिएज। मतलब वंशों का जो एक सीरीज बनता है उसको लीनिएज कहते हैं, मतलब वंशावली कहते हैं, ठीक है। इसको और भी इसके सिनोनिम में हम लोग देखे थे बहुत पहले ही, एंसेस्ट्री जिसको कहते हैं ना, एंसेस्ट्री, और पेडिग्री भी होता है इसका, पेडिग्री, है ना, आर है ये और ये लास्ट में डबल ई है। तो लीनिएज के ये दोनों क्या देखे थे हम लोग पहले ही, सिनोनिम, ठीक है। तो इसका आंसर जो था 73 नंबर का ये है कॉनक्यूबिनेज, फोर्थ नंबर ऑप्शन इसका आंसर है। अब ज़रा बात करते हैं आगे, 74 नंबर में बोला है टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी, है ना, मतलब बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो कि ऑफिशियल फॉर्मेलिटी हो तो उसको क्या कहते हैं, देखते जाते हैं। ब्यूरोक्रेसी तो नहीं, ब्यूरोक्रेसी का क्या अर्थ होता है, तो इसका मतलब होता है नौकरशाही, जैसे I S I P S जैसे ऑफिसर लोग के लिए यूज किया जाता है ब्यूरोक्रेसी, है ना, जो गवर्नमेंट को चलाए तो उसको कहते हैं। रेड टेपिज्म, ये इसका कैसे ओरिजिन हुआ ये इडियम एंड फ्रेजेज में भी बता चुका था, क्योंकि आप जब भी किसी के ऑफिस जाओगे तो आप देखोगे फाइल पे ऐसे करके रेड कलर के एक कपड़े से बंधे होते हैं, है ना, और टेप कह सकते हो उसको, टेप वहाँ पर लगे होते हैं। तो वो जो रेड कलर है ना उसी से ये फेमस हुआ रेड टेपिज्म। तो क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, इडियम फ्रेजेज वाले SP BAKSHI वाले सीरीज में जाकर के देख सकते हो। तो इसका आंसर यही है, रेड टेपिज्म में होता क्या है कि आप अगर कोई भी ऑफिस जाते हो तो इतना लेट करवाते हैं, आज का काम कल पे टालते हैं, फिर परसों बुलाते हैं, इतने सारे उसमें फॉर्मेलिटी होते हैं, यहाँ साइन करो वहाँ साइन करो, है ना, इस ऑफिसर का साइन चाहिए उस ऑफिसर का साइन चाहिए। तो ये जो बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती है ना, ऑफिशियल फॉर्मेलिटीज़, तो उसी को कहते हैं रेड टेपिज्म। हिंदी में अगर कहा जाए तो लाल फीताशाही, है ना। और ये ब्यूरोक्रेसी का मतलब नौकरशाही। अब यहाँ पर देख लो आगे क्या है, नेपोटिज्म। नेपोटिज्म का मतलब होता है इसको कह सकते हो क्या, भाई भतीजावाद, है ना, भाई भतीजावाद। ये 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 वर्ड काफ़ी फेमस हुआ था बॉलीवुड को लेकर के, है ना, जब सुशांत सिंह राजपूत की हत्या की गई थी। अब तो वो मैटर शांत ही हो चुका है। मतलब जब चुनाव हो तो ये सारे मीडिया वाले भी क्या करते हैं, एक ही मुद्दा को उछालते रहते हैं, चुनाव ख़त्म ये भी मुद्दा ख़त्म, जबकि काफ़ी सेंसिटिव मुद्दा रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे ने, नेपोटिज्म का मतलब होता क्या है कि इसको कह सकते हो भाई भतीजावाद का मतलब होता ये है कि आ, किसी की मान लिया जाए अपनी कंपनी है तो लोग दूसरे को नौकरी नहीं दे रहे, वो अपने ही रिलेटिव को दे रहे हैं, अपने ही जान पहचान के लोगों को दे रहे हैं। और इसी तरीके से कोई भी क्षेत्र हो जहाँ पर लोग अपने भाई को, अपने भतीजे को क्या करें, नौकरी दे, तो वही वर्ड को कहा जाता है नेपोटिज्म। यहाँ पर है फॉर्मलिज्म। फॉर्मलिज्म का मतलब औपचारिकता कह सकते हो, है ना, यही फॉर्मेलिटी वाली बात, लेकिन इसका आंसर क्या था, रेड टेपिज्म। अब आगे देख लो, यहाँ पर 75 नंबर बोला है कि ड्राई वेदर, ड्राई वेदर मतलब सूखा जो आ, मौसम होता है, विथ नो रेनफॉल, रेनफॉल बिल्कुल ना हो तो उस, उस वेदर को क्या कहते हैं, उस ड्राई वेदर को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर है ड्राउट, आप कंफ्यूज कर जाओगे इस वाले ड्राउट से, दोनों में फ़र्क क्या है भाई, तो देख लो। ये फर्स्ट और सेकंड नंबर जो है ना, इसको ड्राफ्ट ही पढ़ते हैं, इसको भी ड्राफ्ट पढ़ते हैं जो इस ड्राफ्ट को पढ़ते हैं, और दोनों का मीनिंग सेम है, है ना, लेकिन इसको ड्राउट पढ़ते हैं। देख लो एक बार लिख देता हूँ, जो इसका आंसर है इसको ड्राउट पढ़ेंगे, है ना, और ये दोनों जो हैं इन दोनों को ड्राफ्ट पढ़ेंगे, ड्राफ्ट, ठीक है, ड्राफ्ट भी बोलते हैं, टा, टा को आप क्या कर सकते हो, साइलेंट कर सकते हो, लेकिन ड्राफ्ट भी पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ड्राफ्ट का मतलब क्या होता है, इन दोनों का सेम मीनिंग होता है, मैंने बताया। तो इन दोनों का मीनिंग जो होता है वो आप कह सकते हो प्रारूप, है ना, रूपरेखा जो कह सकते हो, मतलब फाइनल वर्जन होता है किसी चीज़ का, तो उससे पहले जो तैयार की गई होती है ना प्रति, प्रति मतलब समझते हो, मतलब कोई फाइनल अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट बनाना है तो उसके आप रफ जो करते हो तो उसको ड्राफ्ट कहते हैं, प्रतिलिपि कह सकते हो उसको, प्रारूप कह सकते हो, रूपरेखा कह सकते हो, तो ये इसका मीनिंग होता है। वैसे आप बैंक में भी जाते हो तो क्या करते हो, बैंक वाले ड्राफ्ट में भी क्या करते हो, किसी को पैसे वगैरह देना हो निकालना हो तो ड्राफ्ट के थ्रू करते हैं, तो वही वाले ड्राफ्ट है ये, ये फर्स्ट और सेकंड। बस ध्यान आपको ये रखना है कि यहाँ पर ए है इस वाले ड्राफ्ट में भी और इस वाले ड्राफ्ट में भी, और दोनों का मीनिंग सेम है। लेकिन अगर यहाँ पर ए के जगह पर ओ आ गया, यहाँ पर देख लो ओ, अगर यहाँ पर ओ आ गया तो इसका मतलब चेंज हो जाता है, जिसका मतलब होता है dry weather with no rainfall, सूखा पड़ जाना जिसको कहते हैं, है ना। अब यहाँ पर डेजर्ट है, डेजर्ट का क्या मतलब होता है, तो डेजर्ट का मतलब इसको रेगिस्तान कहते हैं, है ना, रेगिस्तान। और, और इसको क्या कहते हैं, दूसरा मीनिंग होता है त्याग देना, किसी को छोड़ देना। लेकिन ज़रा देखो यहाँ पर अगर मैं लिखूँ डेजर्ट, मतलब एक एस के जगह पर यहाँ पर मैं एक और एस ले आऊँ, डबल एस कर दूँ, तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब मिठाई होता है, ठीक है, मिठाई होता है, स्वीट्स होता है। तो यहाँ पर देखने वाली बात क्या थी डेजर्ट में कि डबल एस अगर कर दिया है ना तो वो मिठाई हो जाता है, और इस डेजर्ट का मतलब रेगिस्तान और त्याग देना होता है, ठीक है, दोनों मीनिंग होता है। तो यहाँ पर समझ गए कि ये जो कहते हैं सूखा पड़ना, उसको क्या कहते हैं, ड्राउट कहते हैं, और ये दोनों ड्राफ्ट है, ठीक है। अब ज़रा देख लो नेक्स्ट 76 नंबर क्या बोला है, बोला है a sly look that is lustful. तो ज़रा देखो स्लाई का मतलब क्या होता है, तो स्लाई का मतलब होता है बिल्कुल ही धूर्त टाइप का, है ना, शरारती टाइप का, धूर्त और शरारती दोनों इसका मीनिंग होता है स्लाई। लुक मतलब किसी को देखना, दैट इज़ लस्टफुल, लस्टफुल का मतलब क्या होता है, तो कह सकते हो वासना से भरे हुए नज़रों से किसी को देखे, है ना। अगर कोई ऐसा शरारती लुक दे, कुछ ऐसा धूर्त वाला लुक दे जो बिल्कुल ही वासनापूर्ण हो, तो उसको क्या कहते हैं, तो उसका जो वन वर्ड होता है तो इसको कहते हैं लियर, ये है लियर, है ना, तो लियर ही होता है। इसका मतलब क्या होता है, किसी को लस्टफुल नज़र से देखना, किसी को वासनापूर्ण नज़रिए से देखना। जैसे कुछ लोग मान लिया जाए कोई आ, महिला जाती हैं रास्ते में तो कोई बंदे नहीं होते हैं जिसको कहते हैं ईव ईव टीजिंग करते हैं, है ना, तो कैसे घूर के देखते हैं उसको, मतलब क्या ही कहो उसको, है ना, उसके नज़रों में इतना दोष होता है कि क्या बताऊँ। खैर एक जो होता है कि सुंदरता को हर किसी किसी से प्रेम होता है, है ना, मतलब सुंदरता को हर कोई पसंद करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सुंदरता को एक आकर्षण की दृष्टि से देखा जाता है। आकर्षण एक पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन यहाँ पर लियर जो कहेंगे ये बिल्कुल ही ख़राब वर्ड है, है ना, मतलब उसके आंखों से ही देखने से पता चल जाता है कि नहीं, आकर्षण के भाव से नहीं देख रहा, सुंदरता के भाव से नहीं देख रहा, ये देख रहा है किसी और भी नज़र से, है ना, तो वैसे लुक को कहते हैं लियर, ठीक है, तो लियर को याद रखना। अब यहाँ पर है लोर, ध्यान देना, अब मैं आपको एक टास्क भी देता हूँ यहाँ पे। लूअर एक वर्ड है यहाँ पर लूअर, ठीक है, और एक वर्ड है अल्योर, ठीक है, इन दोनों की मीनिंग आप मुझे कमेंट में बताओगे, बहुत बारी बताया हूँ इसलिए पूछ रहा हूँ। तो लेयर का मतलब समझ गए, यहाँ पर है लोर। लोर का क्या अर्थ होता है भाई, तो लोर का मतलब होता है विद्या, शिक्षा, है ना, शिक्षा विद्या भी कहेंगे। किसी विशेष क्षेत्र में अगर आपका बहुत ज़्यादा नॉलेज है तो उसको लोर कहेंगे, विद्या कहेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या था आपका, फर्स्ट नंबर आंसर था। अब ज़रा देखो यहाँ पर लार्क है, तो लार्क का एक तो मीनिंग होता है कि एक तरह का ये पक्षी है, और दूसरा मीनिंग होता है कि फ़न करना, मजाक करना, है ना, हंसी मजाक करना, ये भी लार्क कहलाता है। और एक तरह के पक्षी भी होता है लार्क, ठीक है। यहाँ पर है लिटोरल। लिटोरल का मतलब होता है, आप इसको कह सकते हो कि कोई नदी हो या समुद्र के तट से संबंधित चीज़ें होते हैं उसको कहते हैं क्या, लिटोरल, है ना, समुद्र तट से संबंधित या फिर नदी के तट से संबंधित। तो समझ गए इसका। अब एक एक वर्ड को समझ गए। और मुझे लगता है कि आज के लेक्चर में अगर कोई क्वेश्चन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट था तो ये था 76 नंबर। क्यों? क्योंकि सारे वर्ड्स ऑलमोस्ट बहुत सारे स्टूडेंट सुने हुए नहीं होते, है ना। अगर लार्क पक्षी का तो सुने होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं जानते कि इसका मतलब मजाक करना और फन करना, मजाक मस्ती करना ये भी होता है। तो आज ये भी सीख लिए। तो और सारे लगभग क्या होते हैं, आ, मतलब अनसुने से वर्ड हैं, है ना, तो इसको याद रखना, इसका आंसर था लियर, ठीक है। अब जरा आगे बात करते हैं। <clears throat> आगे है 77 नंबर, देख लो यहाँ पर क्या बोला है। यहाँ पर बोला अ जोक्यूलर पर्सन। जोक्यूलर का क्या मतलब होता है, तो जोक्यूलर का मतलब होता है हंसी मजाक करने वाला, जोक, जोक समझ रहे हैं ना, जोक मारते ही लोग हंसने लगते हैं। तो यहाँ पर वो, वो उस जोक को कहते हैं ऐसा जे ओ के ई, लेकिन यहाँ पर जे ओ सी है, ठीक है, तो ध्यान देना। तो जोक्यूलर पर्सन का मतलब होता है हंसी मजाक करने वाला, खुशनुमा व्यक्ति, है ना, जो काफ़ी खुश हो। Who is full of amusing anecdotes. Amusing का मतलब क्या होता है, तो मनोरंजक होता है, दिलचस्प होता है। और एनेक्डोट का मतलब होता है, कह सकते हो कि छोटी कहानियाँ, है ना, चुटकुला सुनाने वाले जो मतलब काफ़ी दिलचस्प दिलचस्प उसके दिमाग में घूमता रहे कोई चुटकुला, कोई हंसी मजी मजाक वाली बातें या छोटी कहानियाँ, तो वैसे जो पर्सन होते हैं खुशनुमा पर्सन, उसको क्या कहते हैं ये देखना है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है वाइल, तो इस वाइल का मतलब होता है छल कपट, धूर्तता, है ना, तो ये तो इसका आंसर है नहीं। योकल, योकल का मतलब होता है बिल्कुल रस्टिक, रस्टिक समझते हो, रस्टिक का मतलब देहाती, गंवार। देहाती मतलब ये नहीं कि जो लोग गांव में रहते हैं, देहात में रहते हैं, नहीं, जिसकी मतलब कह सकते हो कि गंवार हैं, असभ्य लोग हैं, असभ्य लोगों को कहा जाता है देहाती, है ना, योकल, रस्टिक, तो ये समझ गए। अब यहाँ पर है वैग, तो वैग का अर्थ क्या होता है, तो इसका जो आंसर है वैग ही है। मतलब वैग का मतलब ऐसा व्यक्ति जो क्या है, मस्खरा है, ठिठोलिया है, मतलब क्या कह सकते हो कि जो हंसी मजाक करने वाले व्यक्ति होते हैं, काफ़ी खुशनुमा मिजाज के होते हैं, हमेशा क्या करते हैं, उसके दिमाग में कोई ना कोई चुटकुला चलते ही रहता है, मनोरंजक सा, दिलचस्प सा, तो ऐसे व्यक्तियों को वैग कहते हैं, ना। आप मुझे कमेंट में बताओगे कि वीग का क्या मतलब होता है, ठीक। तो यहाँ पर वैग समझ गए। अब ज़रा देख लो, मतलब जो मैं टास्क देता हूँ ना, अगर आप ढूंढने की एक प्रवृत्ति बना लोगे अपने में, तो मुझे लगता है कि आ, मतलब फिर आपको पढ़ने में मज़ा आने लगेगा, ठीक है। कंप्लीटली डिपेंड मत हो जाओ एकदम किसी भी टीचर के ऊपर। तो यहाँ समझ गए आप। अब ज़रा देखो, आ, वैग ही इसका क्या था, आंसर था। आपको बताना है कमेंट में वीग का क्या मतलब होता है। अब यहाँ पर क्या है, एओन है ना, ये एओन है। एओन का क्या मतलब होता है, एओन का मतलब होता है जैसे आप सुने होंगे एरा, है ना, युग जिसको कहते हैं, युग कहते हैं मतलब अनंत काल, अनंत काल समझते हो ना, युग, कल्प जिसको कहते हैं, तो एओन का वही मतलब होता है। मतलब इसको कह सकते हो, अगर इंग्लिश में कहेंगे कि बहुत ज़्यादा लॉन्ग टाइम के एक पीरियड को कहते हैं एरा, है ना, युग, एओन, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड था, इसको भी ध्यान में रखो इन दोनों को। तो इसका आंसर वैग था। अब ज़रा देखो आगे कौन है, 78 नंबर में यहाँ पर है deep in thought. Deep in thought का क्या मतलब होता है, तो इसका मतलब होता है बिल्कुल ही एक तरह से चिंताग्रस्त होना, गहरे डीप थॉट्स में डूबे हुए होना, काफ़ी गहरे थॉट्स में डूबे हुए होना, तो वही कहलाता है डीप इन थॉट, जिसका मतलब क्या होता है, मेडिटेशन। नहीं जी, मेडिटेशन क्यों नहीं, क्योंकि देखो यहाँ पर दोनों वर्ड को समझो, पेंसिव, इसका आंसर जो है ये आंसर इसका पेंसिव, जिसका मतलब होता है बिल्कुल चिंताग्रस्त होना, विचारों में डूबे रहना, है ना। लेकिन यहाँ पर मेडिटेशन का अर्थ ये नहीं होता कि विचारों में डूबे होना। मेडिटेशन का जो अंतिम लक्ष्य होता है ना, इसका अंतिम लक्ष्य होता है कि विचारों से परे चले जाना, विचार शून्य हो जाना कह सकते हो, है ना। तो मेडिटेशन जस्ट इसका उल्टा होता है। तो ये मत समझ लेना कि ध्यान, ध्यान अगर आप डिक्शनरी में ढूंढोगे दोनों का मतलब ध्यान मिलेगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि दोनों ध्यान कर रहे हैं, ये विचारों को ध्यान कर रहे हैं और ये विचारों से परे होकर के ध्यान कर रहे हैं, मतलब विचार को शून्य किया जाता है। जहाँ तक मेरी जानकारी है, कहीं पर मैं पढ़ा हूँ कि एक पल में, एक क्षण में आपके दिमाग में 16 से 17 थॉट्स आते हैं, 16 से 17 थॉट्स एक सेकंड में। और मेडिटेशन क्या करता है, मेडिटेशन के प्रैक्टिस करने से आपके नंबर ऑफ थॉट्स जो होते हैं वो रिड्यूस होने लगते हैं, और जिसका रिड्यूस हो गया और अचानक अगर जीरो हो गया, मतलब थॉटलेस हो गया आपका माइंड, तो वहीं से प्रकाश दिखना स्टार्ट हो जाता है, लाइट दिखनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखने हैं।
कि मेडिटेशन और पेंसिव दो डिफरेंट वर्ड है और इसके ऊपर मेडिटेशन के ऊपर अगर मैं चर्चा चलाऊं तो मुझे लगता है घंटों बीत जाएंगे। मैं काफ़ी मतलब काफ़ी एक अनुभूति कह सकते हो उसको, अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस कह सकते हो, गुरु के साथ बिताए गए वक्त में क्या क्या अनुभूति हुई है वो सब बताना अगर स्टार्ट करूँ तो बहुत टाइम लगेगा इसमें, ठीक है। तो मेडिटेशन एंड पेंसिव ये दोनों क्या है, टू डिफरेंट थिंग्स हैं। अब ज़रा देखो, मतलब पेंसिव का मतलब विचारों में डूबा होना और मेडिटेशन का मतलब विचार शून्य हो जाना, ठीक है, दोनों का मतलब ध्यान करना होता है। अब जरा देख लो, इसका आंसर था सेकंड नंबर पेंसिव। यहाँ पर है पेस्की। पेस्की का क्या अर्थ होता है? तो पेस्की का अर्थ होता है आ, इसका मतलब कह सकते हो परेशान करने वाला व्यक्ति, है ना, बिल्कुल सताने वाला व्यक्ति, तो उसको कहते हैं क्या, पेस्की, है ना, जो आपको वैक्स करे, सुनने में एक जैसा लग रहा है, है ना, वैक्सिंग, है ना, तो वैक्स करे, ट्रबल दे, तो वैसे व्यक्तियों को, परेशान करने वाले व्यक्तियों को और फिर सताने वाले व्यक्तियों को पेस्की कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, परलोइन। परलोइन का क्या अर्थ होता है भाई? तो परलोइन का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है चोरी करना, अपहरण करना, ये परलोइन कहलाता है, ठीक है, चोरी करना। तो यहाँ पर समझ गए। अब यहाँ पर देख लो, यहाँ पर 79 नंबर है, ये बोला है विदाउट रिस्क ऑफ पनिशमेंट, मतलब जिसमें रिस्क ना हो पनिशमेंट का, उसको क्या कहते हैं? तो, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कह सकते हैं एक तरह से, देख लो एक एक करके देखते हैं। यहाँ पर इम्प्यूडेंट। इम्प्यूडेंट का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है एक तरह से ढीठ, बेशरम लोग, है ना, बिल्कुल ढीठ लोग, धृष्ट लोग जिसको कहते हैं, है ना, तो वैसे लोगों को कहते हैं इम्प्यूडेंट। यहाँ पर है इम्प्यूनिटी। तो इम्प्यूनिटी का मतलब होता है दंड से मुक्ति, क्षमायुक्त जिसको कह सकते हो, माफ़ कह सकते हो, तो इम्प्यूनिटी है ये, और यही इसका क्या है आंसर है। तो सेकंड नंबर इसका आंसर हो गया without risk of punishment impunity, है ना, क्षमायुक्त, क्षमायुक्त, ठीक है, मतलब जिसमें क्षमा कर दिए जाए, पनिशमेंट ना दिए जाए। अब यहाँ पर क्या है, इनएक्सोरेबल। इनएक्सोरेबल का क्या अर्थ होता है? तो इनएक्सोरेबल का मतलब होता है निर्दयी, कठोर, ठीक है, तो कठोर और निर्दयी दोनों कह सकते हो। यहाँ पर क्या है, इम्पर इम्परटर्बेबल, ध्यान से देखना, इम्परटर्बेबल क्या मतलब होता है इसका? तो इसका मतलब होता है शांत, है ना, मतलब उत्तेजनाहीन, जहाँ पर उत्तेजना नाम की चीज़ ही ना हो। कैसे पकड़ोगे इस वर्ड को, जरा ध्यान से देखो। यहाँ पर एक वर्ड है परटर्ब, परटर्ब, है ना, परटर्ब का क्या अर्थ होता है? तो परटर्ब का मतलब होता है बिल्कुल व्याकुल होना, बेचैन होना, बहुत ज़्यादा बेचैन होना। और अगर इसके जस्ट उल्टा हो, मतलब बेचैनी नाम की चीज़ ना हो, बिल्कुल शांत हो, बिल्कुल ही उत्तेजना ना हो आपके दिमाग में, तो क्या कहलाएगा वो? वो कहलाएगा इम्परटर्बेबल, ठीक है। अब ज़रा देख लो, आगे देख लो, मतलब इसका आंसर समझ गए कि इसका आंसर था इम्प्यूनिटी। आगे जो आंसर है एटी नंबर का देख लो, यहाँ पर है excessive preoccupation with one's health. अब यहाँ पर प्री ऑक्यूपेशन एक वर्ड है, एक्सेसिव का मतलब अत्यधिक होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में। प्री ऑक्यूपेशन का क्या अर्थ होता है? तो प्री ऑक्यूपेशन का मतलब होता है कि आ, आ, मानसिक रूप से एक तरह से कह सकते हो कि जो लोग व्यस्त रहते हैं, है ना, एकदम पहले से मन बना लिए हैं, तो वैसे चीज़ों को कहते हैं प्री ऑक्यूपेशन। अपने दिमाग में पहले से माइंड मेकअप करके चलना और ओवर थिंक करने आ, करना, उसको कहते हैं प्री ऑक्यूपेशन। लेकिन अगर पहले से माइंड मेकअप कर लिया है अपने हेल्थ के बारे में, एक्सेसिव ओवर थिंकिंग करे अपने हेल्थ के बारे में, तो उसको क्या कहते हैं? यही ये क्वेश्चन का मतलब है। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन है हाइपोकॉन्ड्रिया। तो हाइपोकॉन्ड्रिया का मतलब क्या होता है? वैसे भी हाइपो जो होता है, देखते जाओ पहले, हाइपोकॉन्ड्रिया का क्या मतलब होता है? हाइपोकॉन्ड्रिया का मतलब होता है एक तरह से कई लोग क्या करते हैं, अपने अपने हेल्थ को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित रहते हैं। मतलब हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्दी, लेकिन क्या करेंगे, उस हमेशा शक करेंगे, कहीं बीमार तो नहीं पड़ जाऊंगा, कहीं ये तो नहीं हो जाऊंगा, कहीं वो तो नहीं हो जाएगा मेरे साथ, है ना, कहीं कल जा कर के मैं आ, कुछ खा लिया तो कहीं बीमार नहीं पड़ जाऊं, है ना, चाहे तो मैं पिछले दिन ये, ये खाया था, हो सकता है मैं बीमार पड़ जाऊं। तो जो बीमार पड़ने के बारे में बार बार सोचे ना, तो उसको कहते हैं हाइपोकॉन्ड्रिया। इसको हिंदी में अगर कहा जाए तो रोग भ्रम, रोग भ्रम। कई बार लोग क्या होते हैं, हेल्दी भी रहते हैं, लेकिन आ, आ, खुद में आ, खुद में लगता है उनको कि वो बीमार हैं और बार बार उस चीज़ पर सोचते रहते हैं, मतलब टेंशन में रहते हैं एक तरह से कि लगता है मैं बीमार हूँ, बीमार हूँ, ऐसे करके, तो उसको हाइपोकॉन्ड्रिया कहते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है फर्स्ट नंबर। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मलेज। मलेज का मतलब क्या होता है? मलेज का मतलब होता है एक तरह से रोग, रोग का अवस्था, है ना, रोगी का अवस्था। आप इसको कह सकते हो कि एक तरह से कह सकते हो घबराहट भी, बेचैनी भी, उसको भी मलेज कहते हैं। खैर यहाँ पर रोग से संबंधित है तो ये ये अलग वर्ड है, ठीक है। यहाँ पर है डिसअफेक्टेड। तो डिसअफेक्टेड का मतलब ही होता है डिससेटिस्फाइड। डिसअफेक्टेड और डिससेटिस्फाइड दोनों एक ही वर्ड है और दोनों का मतलब होता है असंतुष्ट, नाखुश, है ना, नाराज़, तो ये होता है डिसअफेक्टेड। यहाँ पर है मलिंगर। मलिंगर का क्या मतलब होता है? तो मलिंगर का मतलब होता है कि बीमारी का बहाना करना, है ना। जैसे बहू को क्या हो, खाना बनाने का मन ना करे तो क्या कहेंगे कि नहीं मुझे है ना, मतलब बुखार हो गया है, है ना, बहाना करने लग जाती हैं। तो इस तरीके के जो बहाना बनाते हैं ना लोग, तो उसको कहते हैं मलिंगर, है ना, बीमारी का बहाना बनाना, ठीक है। और तो मतलब एक बहू का एक एग्जांपल दिया अपने सास के सामने, क्योंकि लोग जल्दी इसको रिलेट कर पाएंगे। तो मलिंगर का मतलब समझ गए कि आ, काम से भागने के लिए, काम आ, कुछ कामचोर लोग होते हैं ना, तरह तरह के बहाने करने लगते हैं, तो उस तरीके के जो बहाने बनाते हैं, और ख़ास करके बीमार होने के, कि नहीं मुझे वर्क से बचना है, काम से बचना है, तो हम बीमारी का बहाना बना देते हैं। जैसे आप आप लोगों ने भी किया होगा कभी ना कभी स्कूल में कि नहीं सर मेरे पेट में दर्द है, मैं घर जाना चाहता हूँ, है ना। तो इस तरीके के, तो इस तरीके के जो बीमारी के जो बहाना बनाते हैं तो उसको कहते हैं मलिंगर, ठीक है। अब ज़रा देख लो, ये तो समझ गए, मतलब आज हमने पूरे वर्ड्स को डिस्कस कर दिया, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे आगे के सेशन में, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो जो लोग नए हो। अब ज़रा देखो, ठीक है, बहुत कुछ सीखा आज। तो आज का क्लास हम लोग क्या करते हैं, यहीं रैप अप करते हैं। Thank you very much.